पुलिस प्रसासर है है! हाई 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 कहेंब इकोर्ट कभी आदेस होता है तो उनको नोटीस दिया जाता है उसके बाद ही तोल्पूर्ण की करवाई होती है और आज की गटना है वो तो गुंडागर्दी के साथ किया गए है बिना किसी प्रसास्री कोई जानकारी के मेरे मकान का बॉन्डिवाल 140 फुट लंबा 10 फुट हूंचा दो जेसी भी लेकर के उन्होंने 15 मेंट के अंदर पुरो डहा दिया देखे भाटा पारा थाने का घिराव किया गया है और पुलिस के प्रती लोगों का गुस्ताफ फूट रहे और यहां पर भाटा परा विधायक इंदर साव जी धरने पर बैठ गया है आई जानते हैं किस तरह का मामला है हर कि ओ धरने पर बैठे हुए है और जो धरना चल रहा है तो कारण क्या है इंदर साव जी हमारे साथ है तरह बताएंगे कि आखिर धरना पर क्यों बैठना पर गया है देखिए आज ये सायंग साड़े चार-पांच बजी घटना है अमरे कांग्रेस के वरिष्ट नेता भी है और सिंधी एकेडमी के पुर्व सद से भी रहे और इनके आवास में जो तोड़ फोड की गई है आज ये बहुत ही दुरभाग के पुर्ला घटना है क्योंकि जनरली देखा गया है कि कहें भी कोड कभी आदेस होता है तो उनको लोटीस दिया जाता है उसके बाद ही तोड़ फोड की करवाई होती है और आज की जो घटना मनें ऐसे गुंडा घटी का ही एक रूप है कहा जाए जो भाटापरा की ध्यास की पहली घटना है और हम नहीं चाहते कि ऐसी घटना की पुर्णवित्ती होते रहे और हम इसका पुर्जोर विरोत करते हम चाहते कि आप राधियों की तुरंद ग्रिपतारी हो और इसी को ले कि हम पुर्ण कांग्रेस के लोग आज बठे हैं बहता पारा कॉंग्रेसी विधायक इंद्र साओ जी यहां पर धरना पर बैठे हैं और अपने सपोर्टर के लिए धरना में बैठे हैं जमीन विवाद का मामला समझ में आ रहे हैं कि यह बातों से जानते हैं कि जमीन विवा जानता की सलोचना मनधन से खरीदी है और उस पे दो मैने के अंदर प्रमान Shanghai कान होने के बाद में मैंने जनौरी परवरी में उस पर बाउंड्रियोाल बनाया है और बाउंडियोाल बनने के आज 16 मैने के बाद में उन्होंने अपने कुछ गलत दोस्तों के साथ दो जेसी भी लेकर एक और आकर के मेरी बाणिवाल को तोड़ दिया उसके पहले वो मुझे जो जमीन उनको मैंने बेची थी उसके बारे में बात करने आये थे उसका कुछ प्राइब्लम ए तो वो प्राइब्लम कुछ भी नहीं था तो एक आड़ ले रहा थे कि मेरे को जमीन बदल दो करगे पर अच्जी नहीं आए और मेरे को अच्छी जमीन कहीं और देखो कर ले है अज जो विवाद हुआ ये विवाद पुलिस थाने तक कैसा है पुलिस से क्या चाहते है वो आज अपने गुन्डे दोस्तों के साथ में आकर के मेरे मकान का बॉन्डिवाल एक सो चालिस फुट लंबा दस फुट उंचा दो जेसीवी लेकर के उन्होंने पंदरा मेंट के अंदर पुरो ढहा दिया बगएर किसी कारण के पुलिस की भूमी का क्या रही समय और क्या चाहते हैं मैं उनको लिखित में दिया हूँ जेसीवी के नंबर दिया हूँ उनको और विडियो फोटो दिया हूँ उनको नाम लिख करके दिया हूँ तो उस पे वो एक्षिन का फायर दछ करे और उनको गरबतार करे और जेसीवी को यहां पे लेकर के आए के पीछे तुनि जमिन मिवाद का मामला है और अपने समर्थक का समर्थन करने के लिए विधायक इंदे साओ जी आज धरने पर बैठ गये हैं थाना के सामने बैठे हुए हैं अब मामला कहां तक जाता है और फाययार करानी के मंसा साह क्यों यहां पर धरना में बैठे हैं और स चलेगी नहीं चलेगी अब देखना यह कि कारवाही किस तरह से होती है और आगे कितने समय तक यह भरना पंदर्सन चलता है और क्या निर्ड़ने होता है कैमरामेन भजरंग के साथ कोमल फर्म आई बीशिट अडिक बोल हाटा पाई